नया ibn7 हौसला है।
हम बोलेगा तो बोलोगे के बोलता है, हम बोलेगा तो बोलोगे के बोलता है। दुनिया चाहे कुछ भी बोले बोले, हम कुछ नहीं बोलेगा। हम बोलेगा तो बोलोगे के बोलता है, हम बोलेगा तो बोलोगे के बोलता है, हम बोलेगा तो।
ये भी एक राजनीति है कि कौन बोलेगा और कौन नहीं बोलेगा। दुश्मनी बढ़ चली है, एक और कदम। जी हां, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ताओं में से योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण और उनके करीबियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। रिश्तों में घुली घुली हुई कड़वाहट पूरी तरह उजागर हो गई है। पार्टी की नई सूची में सिर्फ वही चेहरे शामिल हैं जो केजरीवाल के बेहद करीब माने जाते हैं। साथ ही साथ एक और बात सामने आ रही है कि आम आदमी पार्टी के अंदर झगड़ा जितना बढ़ रहा है, उसी के साथ साथ दानकर्ता भी आम आदमी पार्टी से दूर हो रहे हैं, उनका मोह भंग होने लगा है। देखिए रिपोर्ट, उसके बाद बात करेंगे हमारे खास मेहमानों से।
बीते चार दिनों से मीडिया के सामने हर मुद्दे को, हर बहस को अपने ही अंदाज में पेश करने वाले योगेंद्र यादव और प्रशांत भूषण की बोलती बंद कर दी गई है। जी हां, आम आदमी पार्टी ने प्रवक्ताओं की जो नई फहरिस्त जारी की है, उनमें से दोनों का ही नाम साफ है। यानी केजरीवाल और योगेंद्र प्रशांत के बीच की खाई कुछ और चौड़ी हो गई है। इसमें संवाद की वो डोर काट दी गई है जिसके जरिए दोनों तमाम चैनलों पर अपनी बात रख रहे थे। इनके साथ ही लोकसभा चुनाव के दौरान पार्टी की नीतियों की पुरजोर वकालत करने वाली आतिशी मरलेना की भी प्रवक्ता पद से छुट्टी कर दी गई है। यह फैसला अचानक नहीं है। इसमें सियासी नफे नुकसान और बिगड़ते रिश्तों का सिरा तो दिखता ही है, साथ ही इसके आसार आशुतोष के उस ट्वीट से ही दिखने लगे थे जो उन्होंने 29 मार्च को किया था। आशुतोष ने लिखा था कि विधायकों को निर्देश दिया गया है कि वो पार्टी की इजाजत के बिना मीडिया से बातचीत न करें, सिर्फ अपने विधानसभा क्षेत्र के बारे में ही वो बात कर सकते हैं। उल्लंघन करने वालों पर नजर रखी जा रही है। राष्ट्रीय परिषद की बैठक से पहले और बाद में योगेंद्र यादव के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होने वाले प्रोफेसर आनंद कुमार को भी प्रवक्ता पद से हटा दिया गया है।
मीडिया से बातचीत के लिए जो नई टीम बनाई गई है, उसे देखने भर से साफ हो जाता है कि केजरीवाल के वफादारों को ही तरजीह दी गई है। इस टीम में संजय सिंह, कुमार विश्वास, पंकज गुप्ता, इलियास आजमी, आशुतोष, आशीष खेतान, दिलीप पांडे, एच एस फुल्का, भगवंत मान, कपिल मिश्रा और राघव चड्ढा जैसे नाम शामिल हैं। इस पूरे मामले को लेकर विरोधियों के सियासी बयानों की धार भी पैनी होने लगी है। बीजेपी से लेकर कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी पर हल्ला बोला है।
Uh, shows that you know that party has no faith in um, uh, Mr. Yogendra Yadav. And also Mr. Yogendra Yadav and company is planning to form another outfit, another political party, uh, if uh, what is what appear in the news is right.
जो पार्टी लोकतंत्र की सबसे बड़ी रक्षक बन के आई थी, उसने सबसे पहले अपनी पार्टी के अंदर लोकतंत्र की हत्या कर दी।
प्रवक्ताओं पर लगाम तो अब जाकर कसी गई है, लेकिन पार्टी के दनदनाते दान पर लगाम पहले ही लग गई। बीते करीब पंद्रह दिन से आम आदमी पार्टी के अंदरूनी झगड़े के आम होने के बाद से ही दानदाताओं ने हाथ खींच लिए हैं। पार्टी की वेबसाइट पर मौजूद आंकड़ों के मुताबिक 26 मार्च को पार्टी को महज दो रुपए का डोनेशन मिला, जबकि 25 मार्च को भी दान का आंकड़ा 733 रुपए था। मार्च में कुल दान करीब 46 लाख रहा, जबकि मार्च 2014 में यह आंकड़ा 9 करोड़ 20 लाख था। इस झगड़े का असर दान पर पड़ा है तो लोगों की पार्टी को लेकर सोच पर भी। योगेंद्र और प्रशांत को राष्ट्रीय कार्यकारिणी से पहले ही हटा दिया गया है। प्रशांत भूषण को रविवार को अनुशासन समिति के प्रमुख के पद से भी हटा दिया गया। अब दोनों की बोलती बंद कर केजरीवाल खेमे ने साफ संदेश दिया है कि आने वाले दिनों में पार्टी से छुट्टी होना भी करीब करीब तय है, यानी बोला तो बोलती बंद। ब्यूरो रिपोर्ट, ibn7।
बोला तो बोलती बंद। जी हां, आम आदमी पार्टी के नए प्रवक्ताओं की लिस्ट में योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण, उनके करीबी कोई भी नहीं है। इसी Mudda मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के नेता मिलन गुप्ता, बीजेपी के नेता सुधांशु मित्तल, साथ ही साथ कांग्रेस प्रवक्ता आलोक शर्मा और वरिष्ठ पत्रकार सुदेश वर्मा भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सबसे पहले मिलन, मैं आप ही के पास आना चाहूंगा। ये बताइए कि आम आदमी पार्टी ये कहती थी कि हम लोकतंत्र का रास्ता दिखाएंगे, आदर्श लोकतंत्र कैसा होना चाहिए, आदर्श पार्टी कैसी होनी चाहिए, ये बताएंगे। लेकिन क्या आप इस बात को सही मानते हैं कि जो नई लिस्ट आई है प्रवक्ताओं की, उसमें सिर्फ केजरीवाल समर्थक है, यानी एक ही पक्ष की आवाज जा सकती है?
ये बात सच है सर। आ, आम आदमी पार्टी का जब तक मतलब अरविंद केजरीवाल नहीं था तब तक ये बातें मुमकिन थी, अब ऐसा लगता है सभी ने हथियार डाल दिए हैं।
हम्म।
एक तरह से मैं कठोर शब्द का इस्तेमाल करना चाहूंगा, नपुंसकता आ गई है हमारी आम आदमी पार्टी के नेताओं में। वो अरविंद के समान सामने ऐसे नतमस्तक हो गए हैं जैसे कि वो भगवान है। अभी भी कोई ये नहीं कह रहा है कि अरविंद गलत है। हमारे नेशनल काउंसिल मीटिंग में हिंसा हुई है। सारी चीजें राजनीति में अलाउड होती हैं, ये सभी लोग कहते हैं राजनीति में सब कुछ होता है, लेकिन हिंसा, हिंसा का जब अरविंद ने समर्थन कर दिया उसके बाद भी ये सारे सिद्धांत अब फिर धरे के धरे रह जाते हैं।
जी,
तो मैं काफी हद तक आपकी बात से सहमत हूं कि Aam Aadmi Party is equal to Arvind Kejriwal जैसे हो गया है, तो ये अब पूरा अरविंद केजरीवाल गुट, अरविंद केजरीवाल महान, अरविंद केजरीवाल के स्पोक्स पर्सन, यही सब चीजें हो रही हैं।
मिल, मिलन जी थोड़ा आपको रोक रहा हूं, वो इसलिए क्योंकि हमने पूरा प्रयास किया, बार बार हम ये बोलते रहे कि केजरीवाल गुट जो आम आदमी पार्टी के अंदर है उसकी तरफ से और उसके जो प्रवक्ता नए तय हुए उनमें से कोई जरूर आए यहां बोलने के लिए, लेकिन लगातार प्रयासों के बावजूद उनमें से कोई आज बोलने के लिए नहीं आया है। एक बात, इसीलिए उनकी तरफ से एक चीज मैं ये कहना चाह रहा हूं, डेविल्स एडवोकेट उनकी तरफ से मैं ये कह रहा हूं कि जहां तक पार्टी का सवाल है, उनका कहना है कि हमने हर काम सही तरीके से किया, जितने बड़े हम अंतर से जीते वो भी बिल्कुल साफ है। अरविंद केजरीवाल पार्टी के एक छत्र नेता है और पार्टी और मजबूत हुई है, ये उनके गुट के सभी लोग कहते हुए नजर आ रहे हैं।
गलत है ये। यही तो, यही तो ये मीडिया में बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अरविंद की वजह से सब कुछ हुआ है, अरविंद ही हैं सब कुछ। ये सच बात तो ये है कि हमारे एक्सपीरियंस पॉलिटिशियंस हैं यहाँ पर कि रैलियों, पोस्टरबाजी से चुनाव आज तक नहीं जीता गया है, टीवी पे आने से चुनाव आज तक नहीं जीता गया है। कार्यकर्ता चुनाव जिताता है जब वो घरों घरों पर जाता है। जैसे सुधांशु जी भी खुद बता दें, कांग्रेस के भी प्रवक्ता हैं, कि कार्यकर्ता ही जब जाता है अपने एरिया से वो वोट लेकर आता है, जब वो छूता है लोगों के पास रोज जाता है, आखिरी के दस दिनों में जब जाता है तब जाके वोट मिलता है। जब पढ़ा लिखा वर्ग अब की बार निकल के आया था, टोपी पहन करके, मेरे जैसे लोग, बहुत से लोग निकल के आए थे, सभ्य संभ्रांत लोग, तब जाके लोगों को विश्वास जगा था। वो मेट्रो के आसपास पढ़ा लिखा वर्ग वो गिटार बजा रहा है, निकल के आ रहा है, हम लोगों को देख करके वोट मिला था। क्या अरविंद को वो देख करके थोड़ी ना वोट मिला था? आप अभी भी सर्वे कर लीजिए कि क्या अरविंद को आपने वोट दिया था या पढ़े लिखे लोगों को देख करके आपने वोट दिया था। आप सर्वे करिए, मैं दावे के साथ कहता हूं सर्वे में यही रिजल्ट आएगा कि पढ़े लिखे लोगों को देख करके वोट दिया गया था।
एक बात बताएं कि जो एक एक करके जिस तरह से लोगों को हटाया गया है उसमें आतिशी मरलेना को भी प्रवक्ता पद से हटा दिया गया है, कारण क्या है?
जी, उन्होंने लगा कि आतिशी जो हैं काफी बेबाक हैं, सच बोलेंगी, और सच बोलने वालों के तो आजकल पार्टी से हटाया ही जा रहा है, तो हटा दिया।
तो बाकी लोग सच नहीं बोलेंगे जो अब जो सा, सारी लंबी चौड़ी लिस्ट है अब, जिनमें संजय सिंह, कुमार विश्वास, पंकज गुप्ता, इलियास आजमी, आशुतोष, आशीष खेतान, दिलीप पांडे, एच एस फुल्का, भगवंत मान, कपिल मिश्रा, राघव चड्ढा।
ये ये झूठों की फेहरिस्त है। मैं अभी भी आम आदमी पार्टी में हूं, और मुझे पता है अंदर क्या होता है।
आपको ये डर नहीं है कि आप जिस तरह से बोल रहे हैं आपको भी पार्टी से निकाला जा सकता है?
उनकी हिम्मत नहीं है मुझे पार्टी से निकालें।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि आशुतोष जी ने 29 तारीख को जो ट्वीट किया है उसमें बिल्कुल साफ कहा है कि लोगों पर नजर रखी जा रही है।
हाँ जी, रखे ना नजर, मैं तो कब से कह रहा हूं मुझ पे नजर रखो यार, मैं तुम पे नजर रख रहा हूं, तुम मुझ पे क्या नजर रखोगे? मतलब मालिक मैं हूं कि मालिक वो हैं? वो वो मुझे निकालेंगे। मैं उन्हें पार्टी से निकालने की पूरी कोशिश कर रहा हूं जो गलत लोग हैं। ये जो झूठों की फेहरिस्त है, झूठों की फेहरिस्त ऐसे, क्योंकि आपने कहा कि क्या ये झूठे हैं कि ये सच्चे हैं, झूठों की फेहरिस्त ऐसे कि नेशनल काउंसिल में इन्होंने साफ साफ झूठ बोला है कि आठ ही वोट उनके पक्ष में पड़े थे और बाकी सब जो हैं इतने बड़े 230 सिग्नेचर उनका उनके फेवर में पड़े थे। कौन से 230? उन्होंने मीडिया को झूठ बोल रहे हैं और मीडिया को मुझे लगता है सवाल पूछना चाहिए, वो कौन से 230 सिग्नेचर हैं भैया, दिखा तो दो। आदमी हैं, जानवर हैं, रीछ हैं, भालू हैं, कौन से 230 हैं, सिग्नेचर दिखाओ। उनकी हिम्मत नहीं है वो 230 सिग्नेचर दिखाने की, क्योंकि वो झूठ है। वो नेशनल काउंसिल की लिस्ट वो नहीं दिखा सकते क्योंकि वो झूठ है। वहां अंदर जो गए थे वो नेशनल काउंसिल के लोग नहीं थे, वो झूठ है।
अभी बात करते हैं सुधांशु मित्तल जी यहां पर हैं और साथ ही साथ आलोक शर्मा जी भी यहां पर हैं, लेकिन वरिष्ठ पत्रकार सुदेश वर्मा के पास पहले मैं जा रहा हूं। सुदेश जी, जो अरविंद केजरीवाल का पक्ष है, आप उनके सभी नेताओं से पिछले कुछ दिनों से विस्तार में बात भी कर रहे हैं, थोड़ा समझाएं कि आखिर वो चाहते क्या हैं, क्योंकि जो दूसरा गुट है वो साफ तौर पर कह रहा है कि हम सिर्फ सवाल भी उठा रहे हैं तो हमें पार्टी से निकाल देने की धमकी दी जा रही है, फिर ये पार्टी चलेगी कैसे और क्या ये सिर्फ एक ही व्यक्ति की पार्टी रह जाएगी?
देखिए आकाश जी, मिलन जी ने जो बात बोली, मैं इनकी काफ़ी बातों से इत्तेफाक नहीं रखता। ये काफ़ी जज्बाती होके बोल रहे हैं, लेकिन हकीकत देखिए क्या है। अगर डेमोक्रेसी की आप बात करते हैं, आप बोलते हैं डेमोक्रेसी नहीं है, तो डेमोक्रेसी तो नंबर से तय होता है, तो नंबर तो केजरीवाल के साथ है। और ये बात भी सही है कि अगर प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव अगर आम आदमी पार्टी को आज रिप्रेजेंट नहीं करते हैं और वो सिर्फ क्रिटिसाइज करें, वो प्रवक्ता नहीं हो सकते, तो इसमें तो कोई बात है ही नहीं। अगर इनके पास शक्ति है, जैसा मिलन जी बता रहे हैं, तो शक्ति प्रदर्शन ये कभी भी कर सकते हैं, लेकिन हर व्यक्ति जानता है, मैं इनकी बात से सहमत नहीं हूं कि दिल्ली के चुनाव में कैंडिडेट को देखकर वोट दिया गया। दिल्ली के चुनाव में सिर्फ अरविंद केजरीवाल और उसके एजेंडा को वोट दिया गया कि कुछ बदलाव हो, करप्शन पर चेक हो, और इन्हें लोग मौका देना चाहते थे क्योंकि लोग चाहते थे कि बदलाव हो प्रोमिसेस के मुताबिक, और अरविंद केजरीवाल पर भरोसा करते थे। इन लोगों को कहीं से भी भ्रम नहीं होना चाहिए कि आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स के लिए वोट मिला था। किसी को भी आप खड़ा करते तो ऐसा तूफान आया था दिल्ली में कि वो सारे के सारे जीत जाते।
कार्यकर्ताओं को वोट मिला था, कार्यकर्ताओं को वोट मिला था, पढ़ा लिखा वर्ग निकल के आया था उसे वोट मिला था।
जो हकीकत से जब आप दूर रहते हैं तो आप समझ नहीं पाते।
हाँ, तो मैं तो कार्यकर्ता, मैं तो जमीन पर था।
मैं मैं आपको बताऊं, कार्यकर्ता की जो आप बात बोलते हैं, मैं सारे बूथ पर गया था। आपके सुधांशु मित्तल जी हैं, वो बताएंगे कि मैं बता रहा हूं आपको कि सारे टेबल में बीजेपी के कार्यकर्ता थे और वहां से लोग लेते थे आपको कूपन और जाके आम आदमी पार्टी को वोट देते थे। आम आदमी का कार्यकर्ता हर जगह नहीं दिखता था। तो ऐसा हुआ कि बीजेपी वाले लोग भी काम किया आम आदमी पार्टी के लिए, क्योंकि वो जिताना चाहते थे।
आम आदमी का कार्यकर्ता हर जगह नहीं दिखता था जनाब, आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता हर जगह दिखता था, वो झाड़ू लगाते हुए दिखता था, वहां मेट्रो स्टेशन पे दिखता था, टोपी लगाए हुए दिखता था।
इसमें आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता था, ये एक हकीकत है।
हकीकत तो हकीकत आप आपको नहीं पता। वहां पे हम लोग डांस वगैरह, डांस फॉर डेमोक्रेसी वगैरह होता था, वो मेट्रो में आप लोगों ने सबने देखा हुआ है। जगह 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 जाके ये हम लोग पूरे कैंप्स वगैरह लगते थे। ये मतलब सुदेश वर्मा जी कह रहे हैं कि वो असल में सुदेश वर्मा जी ने मोदी पे किताब लिखी है, तो वो व्यक्तिवादिता वाली बात वो भी खुद कर रहे हैं।
नहीं नहीं, आपका कंट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूशन जरूर रहा होगा आम आदमी पार्टी के।
ठीक है सुधांशु जी, आपसे मैं जानना चाहता हूं कि जिस तरह से ये लड़ाई सामने आ रही है, कई बातें मुझे ऐसा लगा कि बीजेपी ने भी आम आदमी पार्टी से एक वक्त सीखी, लेकिन आज जिस हाल में पार्टी नजर आती है, आप क्या कहेंगे इस बात?
बहुत दुर्भाग्य है कि जो हो रहा है, खासतौर से मैं दिल्ली की जनता का सोच रहा हूं कि कितना ठगा हुआ वो महसूस कर रही होगी। अगर ये वैकल्पिक राजनीति की कल्पना थी तो शायद कहीं उनको छला हुआ महसूस होना स्वाभाविक है। मुझे लगता है कि जनता दल और जनता पार्टी, उनकी आत्मा जो है वो आम आदमी पार्टी के अंदर प्रवेश कर गई है। इस देश ने 77 देखा, इस देश ने उनासी, एटी नाइन देखा, लेकिन इतनी जल्दी सड़क पे और चौराहे पर ये झगड़ा करेंगे, ये मुझे नहीं लगता किसी को कल्पना थी। लोगों को उम्मीद ये थी कि इन्होंने जो सुनहरे सपने दिखाए, आदर्शवाद की बात करी है, उस पर ये लोग खरे उतरेंगे, लेकिन वैसे उतरते कैसे?
बिल्कुल आलोक जी, हम्म, आलोक जी, जी,
हमारे फाजिल दोस्त बैठे हुए हैं यहाँ पे, जो पिछले कुछ दिनों में चेहरा निकल के आया, उस चेहरे में एक बड़ा अजीब सा मंजर निकल के आया। सांप्रदायिकता के खिलाफ लोग सांप्रदायिकता की बात कर रहे हैं। मुसलमान जो है भाजपा से दूर है, हमें वोट देगा। ईमानदार पॉलिटिक्स की बात करने वाले लोग क्या कह रहे हैं? कांग्रेस को किसी तरह तोड़ो, तोड़ो, कुछ भी करो, सरकार बनानी है। कल जो खुलासा हुआ वो तो सबसे ज्यादा कमाल हो गया कि खुद के आदमियों से फोन करवाओ और फिर इल्जाम लगाओ अरुण जेटली और नीतीश नितिन गडकरी पे। उसके बाद जो भाषा का, जो शब्दावली, कमीने, जूते मारो, इससे एक प्रवृत्ति दिखती है, वह एक बड़ी तानाशाही प्रवृत्ति। वैसे एक और मैं कहना चाहता हूं कि संघर्ष के सिपाही और सत्ता के लाल अलग अलग होते। जब संघर्ष का दौर था तो शायद आम आदमी पार्टी के लिए यही योगेंद्र यादव जो हैं और यही प्रशांत भूषण एक आदर्शवाद के प्रतीक थे। आज कहा जा रहा है वो ये थे, वो ये थे, उन्होंने आज तक कुछ करा नहीं, संगठन के लिए कोई फायदा नहीं करा, वो तो बेकार लोग थे। तो क्या होता है, जीतने के बाद पैलेस इंट्रीग्स अब जो है वो टेक ओवर कर गई है।
लेकिन लेकिन सुधांशु जी, आलोक जी को मैं इसमें लाना चाहूंगा क्योंकि अरविंद केजरीवाल समर्थक एक बात कह रहे हैं कि हमें इस बात का आभास है कि बहुत सारे लोग चाहते हैं, राजनीतिक दल भी चाहते हैं और भी बहुत सारी ताकतें तो ये चाहती हैं कि अरविंद केजरीवाल किस तरह टूट जाए, ये पार्टी खत्म हो जाए, लेकिन वो होगा नहीं।
देखिए, मैं समझता हूँ तीन चार चीजें, सुदेश वर्मा जी बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं बहुत सम्मान करता हूं, लेकिन ऐसे लोगों को डिफेंड नहीं करना चाहिए जिन लोगों का बिल्कुल अस्तित्व समाप्त हो चुका है और दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। तीन चार चीजें सामने आई। सबसे पहले उन्होंने कहा,
नहीं, पर अस्तित्व कैसे समाप्त हो गया? पांच साल तो अब आम आदमी पार्टी की सरकार है और केजरीवाल अब एक छत्र नेता है पार्टी के अंदर, ये भी साफ हो गया।
देखिए बिल्कुल इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि पांच साल हो सकता है झेलना पड़े और हो सकता है बीच में भी कुछ रास्ते निकल जाएं। मैं समझता हूं कि डेमोक्रेसी की बात की कि संख्या जो है वो डेमोक्रेसी तय कर, डेमोक्रेसी में संख्या तय करती है। संख्या केवल सत्ता को तय करती है, किसके पास शासन रहेगा, किसके पास राज रहेगा। लोकतंत्र में तो तमाम तरह की विचारधाराएं, चाहे वो खिलाफ भी होती हैं, उनको भी साथ लेकर चलना पड़ता है। इन्होंने दूसरा कहा कि अगर उनके पास शक्ति है, ताकत है, तो शक्ति प्रदर्शन करें। शक्ति प्रदर्शन तो समाजवादी पार्टी, बसपा, एआईडीएमके, डीएमके वहां पर होता है, पार्टी विद डिफरेंस में नहीं होता है। उस पार्टी में नहीं होता है जो कहता है लोकपाल की मर्यादा पर आते हैं और लोकपाल बाहर और बाउंसर अंदर हो जाते हैं मीटिंग में। ऐसी पार्टी के लिए शक्ति प्रदर्शन की आवश्यकता नहीं है। इन्होंने कहा साहब वोट जो है केजरीवाल के नाम पर मिला। मैं इनको स्पष्ट कर देना चाहूंगा, मैं विरोधी दल का प्रवक्ता हूं, बहुत क्लियरली कहना चाहूंगा, दिल्ली में वोट मिला फ्री के लिए, फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री वाईफाई, और इनकी जो विचारधारा जिस तरह की आई कि साहब स्वराज अब बिल आएगा, लोकतंत्र के अंदर लोकपाल बिल आएगा, तमाम तरह की बिल आएंगे। मैं समझता हूं आज स्वराज और लोकपाल दोनों की आत्मा भी जो है अपनी शांति के लिए तड़प रही है कि कहां पर पहुंच गए हैं हम लोग। आज जिस तरह का प्रारूप और मंजर देश देख रहा है, आप कह रहे हैं कि साहब एमसीडी नहीं चलती हमें दे दीजिए, थोड़े दिन में क्या बीजेपी कहेगी कि आपसे दिल्ली नहीं चल रही तो आप दे देंगे दिल्ली को? मैं समझता हूं लोकतंत्र के पैमाने ही भूल गए, केवल सत्ता, सत्ता और केवल सत्ता। केजरीवाल जी तमाम अहंकारों के मद में चूर हैं इस समय और केवल सत्ता के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। जो पार्टी कहती थी हम सुचिता के साथ आएंगे, पारदर्शिता के साथ आएंगे, वहां बाउंसरों ने जगह ले ली है। अपने एडमिरल जो रामदास थे, जो उनके लोकपाल थे, स्वयं उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है जो साथी हमारे यहां पर बैठे हुए हैं, ये आईआईटी बॉम्बे से पढ़े हुए हैं, इन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ी। बहुत से लोग थे जो नौकरी और पढ़ाई छोड़कर पूरे देश से और विदेशों से भी इनके साथ आए। आज उनकी आत्मा पूरी तरह से रो रही है।
सुदेश जी, सुदेश जी, जो जो बातें अभी बीजेपी और कांग्रेस कह रही है, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि कोई प्लान ऑफ एक्शन क्लियर है अरविंद केजरीवाल खेमे का, क्योंकि आप उनके नेताओं से बात कर रहे हैं, तो आपसे ये समझना चाह रहा हूं कि अभी तक की बात से बिल्कुल साफ लगता है कि इन सारे नेताओं को जो भी साथ नहीं है सबको बाहर कर दो, चाहे वो मयंक हो, चाहे वो यो, योगेंद्र यादव हो, चाहे प्रशांत भूषण हो, मेधा पाटकर गई है उसका भी कोई बहुत दुख हुआ हो ऐसा लगता नहीं है। एडमिरल रामदास को भी बड़े ही आराम से साइड ट्रैक कर दिया गया, आतिशी मार्लेना को साइड ट्रैक कर दिया गया। कुल मिलाकर सिर्फ एक गुट यहां पर बच जाता है। कार्यकर्ताओं का भी तो जुड़ाव होता है दूसरे नेताओं के साथ, वो भी तो पूरी तरह बढ़ जाएंगे।
देखिए आकाश जी, देखिए मैंने इस पर एक विश्लेषण किया, आर्टिकल लिखा है और मैंने बताया है कि जो लेफ्टिस्ट और सोशलिस्ट है ना, वो चाहते थे इस पार्टी को हाईजैक कर लेना, क्योंकि वो चाहते थे अरविंद उनके मुताबिक चलें, वो चाहते थे कि अरविंद कास्ट और सारे चीज़ों को एसिमिलेट कर लें, और यही कारण से वो जिस तरह से चाहते थे, और मैंने इनके सारे नेताओं से बात किया है, वो नहीं हो पाया। और क्योंकि अरविंद केजरीवाल बहुत प्रैक्टिकल आदमी है, ऐसा आदमी जो सॉल्यूशंस खोज रहा है, जैसे जैसे नरेंद्र मोदी हैं, नरेंद्र मोदी सॉल्यूशंस खोजते हैं, उनको आप राइट और लेफ्ट में नहीं बांध सकते। उसी तरह अरविंद केजरीवाल उस छोटे पैमाने पर आप ले सकते हैं, तो वो सॉल्यूशन खोज रहे हैं, और उस सॉल्यूशन खोजने में अगर उनके ही लोग आते हैं तो उनके लोगों को आप क्या बोलेंगे? अगर अरविंद केजरीवाल को आप बोलते हैं सत्ता का संघर्ष है, तो ये लोग क्या कर रहे थे? ये लोग क्या डेमोक्रेसी के लिए लड़ रहे हैं? ये नेशनल एग्जीक्यूटिव के जब मेंबर बने थे तो अरविंद केजरीवाल के मेहरबानी से बने थे।
नहीं,
नेशनल काउंसिल ने सिर्फ अरविंद केजरीवाल के बात को इंडोर्स कर दिया था।
मेहरबानी से बने थे? क्या शब्द हैं आपके, मेहरबानी से बने थे।
ये एक हकीकत है, मैं उसमें था, मैं आपको बता रहा हूं जी, बिल्कुल बिल्कुल मेहरबानी से बने थे, मैं उसमें था नेशनल काउंसिल, मैं आपको बता रहा हूं, कोई कोई भी वोटिंग नहीं हुआ था जी, मेहरबानी, कोई वोटिंग नहीं हुआ था।
मेहरबानी, मेहरबानी, मेहरबानी।
अरविंद केजरीवाल ने सबको अपने साथ ले लिया और सबको इंडोर्स करा दिया।
हे भगवान, मैं तो मैं तो भक्ति के नए नए रूप देख रहा हूं।
ये जीत नहीं पाते अगर चुनाव होती तो, ये एक हकीकत
मेहरबानी।
एक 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 मिनट आ, मिलन जी, मैं आपसे सुनना चाहूंगा कि आप तो राजनीति से बहुत दूर थे, आप बहुत राजनीति से दूर थे, इसलिए ये शब्द आपको चुभ भी रहे हैं इस वक्त में।
है। आप भक्ति भक्ति की बात क्यों कर रहे हैं? मैं फैक्ट्स की बात कर रहा हूं।
आप क्या सोचकर आम आदमी पार्टी के अंदर आए थे और ये जो सफर है अब कहां खड़े हैं आप?
मैं तो यही सोच करके आया था कि ये ये पार्टी हमारी पार्टी अभी भी है। ये पा...
आप आप पहले क्या कर रहे थे?
मैं इससे पहले मैं जॉब कर रहा था मल्टीनेशनल कंपनी में।
आईआईटीएन है आप?
मैं I T N I am से मैंने पढ़ाई भी करी हुई है, लेकिन वो छोटी चीज़ है। मैं से आ, मैंने देश के लिए और स्वराज के लिए मैं आया था। अब
नहीं, क्योंकि आप एक प्रतीक है। उस दिन जब मैं कापसहेड़ा के बाहर खड़े होकर और उसके बाद भी लोगों से बात कर रहा हूं, कार्यकर्ताओं से बात कर रहा हूं, तो आपकी जो आवाज है, बहुत सारे कार्यकर्ता जो सड़क पर खड़े उनकी आवाज है, इसलिए मैं पूछ रहा हूं।
ये बात सच है, ये बात बिल्कुल सच है, और इसीलिए मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि ये अभी भी अरविंद केजरीवाल और गुट वो वो लिस्ट नहीं दिखाएंगे जिसमें वोटिंग हुई है, क्योंकि उसमें मेजॉरिटी है। हमारे जितने भी संस्थापक सदस्य हैं, उस दिन कापसहेड़ा के अंदर जितने भी संस्थापक सदस्य थे वो तीन साल से, वो ये जो चीज जब आज सामने आई है, ये तीन साल से हम लोग देखते हुए आ रहे हैं।
हम्म
वो बुरी तरह नाराज थे, उन्होंने समर्थन दिया ही नहीं है, इसीलिए वो लिस्ट सामने नहीं आ रही है। सर यही तो यही तो पूरा खेल इस चीज में छुपा हुआ है। हम लोग, मैं आपने आपने पूछा हम लोग क्या सोच करके आए थे पार्टी में, हम लोगों ने एकदम मिनिमम चीज तो इतनी जरूर सोच के आए थे कि जो पार्टी का संविधान इलेक्शन कमीशन में जो रजिस्टर्ड है, जो गया है, उसका तो पालन होगा, लेकिन उसका भी पालन नहीं हो रहा है तब तो फिर खेल तो दूसरा हो गया।
जी
जब डंडे डंडे मार करके, वो तो फिर संविधान से बाहर की बात हो गई।
ठीक है, मैं एक छोटा सा ब्रेक यहां पर ले रहा हूं, लेकिन जब लौटेंगे तो बात करेंगे उन लोगों की भी जो पार्टी को डोनेशन देते हैं, जो पार्टी के लिए बेहद जरूरी होता है, और वहां पर भी आंकड़े जो आम आदमी पार्टी के वेबसाइट पर है वो साफ तौर पर बताते हैं कि किस तरह ये डोनेशन करने वाले भी पार्टी से अब दूर भागते हुए नजर आ रहे हैं। लौट रहे इस ब्रेक के बाद। हम बात कर रहे हैं आम आदमी पार्टी की, जिसमें अब बिल्कुल साफ साफ तय हो गया है कि अरविंद केजरीवाल गुट के लोग ही प्रवक्ता होंगे, वो ही बातें कहेंगे और बाकी जितने भी लोग हैं जो इस गुट के साथ नहीं है उनको किसी न किसी तरह से साइड ट्रैक किया जा रहा है। खास मेहमान हमारे साथ में है, एक एक करके इनसे बात करते हैं। सुधांशु जी, आप जिस समय पर आम आदमी पार्टी को उठते हुए देख रहे थे और बहुत सारे युवा ऐसे थे जो उस समय एक विकल्प तलाश रहे थे, कुछ बीजेपी के साथ आए, कुछ आम आदमी पार्टी के साथ चले गए। उस वक्त आपको वास्तव में लगा था कि एक पार्टी एक बड़ा खतरा बन सकती है?
मुझे हमेशा से यही जो परिदृश्य आज देख रहा हूं मैं, इसकी आशंका थी, क्योंकि इतिहास साक्षी है इसका। मैंने एजीपी का, ऑल आसाम स्टूडेंट यूनियन का एजिटेशन देखा है, कैसे बांग्लादेशियों के मुद्दे पर उन्होंने पूरे राज्य को झिझोर दिया था और कैसे उसके बाद उन्होंने उनके साथ जाती करी।
जी बिल्कुल, हम्म। हम्म।
एक बड़ा अच्छा शेर है, निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बड़े बेआबरू होके तेरे कूचे से हम निकले। यही शायद जो है ये आम आदमी का सत्य है, लोगों की आकांक्षाएं। जैसे अभी आपने मिलिंद जी का कहा, सब कुछ छोड़ छोड़ के, घर बार व्यवसाय छोड़ के एक बड़े ख्याल के लिए ये लोग आए थे। ये लोग आए थे कि शायद एक वैकल्पिक राजनीति से एक देश निर्माण होगा। लेकिन जो अरविंद केजरीवाल जी का और उनके साथियों का आचरण था, उसमें दोहरा चरित्र पहले दिन से ही दिख रहा था कि बातें कुछ, कथनी कुछ, करनी कुछ। और जो आज हो रहा है ये सिर्फ उसी का नतीजा है। इसमें इनके जड़ों में ईमानदारी नहीं होके।
मि, मि, मिलन मिलन गुप्ता जी को जब मैं सामने देख रहा हूं और ऐसे बहुत सारे और कार्यकर्ताओं से भी जो मुलाकात हो रही है, तो मुझे जो याद आता है, सबसे बुरा होता है सपनों का टूट जाना, सपनों का मर जाना। और मिलन, जब आज आपकी आंखों में जो रोष देख रहा हूं मैं, आपने मेरे ख्याल से दो साल से जॉब छोड़ा हुआ है, आप दुनिया के कई देशों में काम कर चुके हैं, आईआईटी आईआईएम में आप पढ़ाई कर चुके हैं, आपके सामने लाखों रुपए हर महीने की का जॉब था, उसको छोड़ के आप दो साल से यहां जुटे हुए थे। अब आप क्या कर रहे हैं आगे?
आ, सर मैं ये ये तो इस वक्त ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि निराशा तो नहीं आई अभी भी, निराश अभी भी नहीं है। कहीं ना कहीं हमें भी ये पता था कि चुनाव का सिलसिला जैसे ही खत्म, दिल्ली ने तो तीन चुनाव देख लिए, हमें ये पता था, हमें 2013 के चुनाव से पहले से ही हमें ये चीजें दिख रही थी। हमारी नाराजगी हमारी तो योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण,
आपको ये बातें 2013 से दिखने लगी थी।
उससे पहले से ही दिख रही थी, 2013 के चुनाव से पहले से ही दिख रही थी। हमारी शिकायत बल्कि योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण से यह है कि ये जो Mudda इन्होंने इतनी देर में क्यों उठाया, बहुत पहले उठाना था, जब पानी सिर के ऊपर से उठ गया तब जाके ये Mudda उठाया। तो निराशा ऐसा नहीं है कि 28 अक्टूबर 28 अक्टूबर 28 मार्च को जो हुआ है वो तो पूरा ढकोसला था। ऐसे ही नेशनल काउंसिल मीटिंग में अपने मोहल्ले में बुला दूं, सिग्नेचर आपको भी ना दिखाऊं और कह दूं मैं नेशनल कन्वीनर हो गया, तो वो तो ढकोसला है, वो तो पूरा नाटक था। तो अभी भी निराशा नहीं आई है, अभी भी हम हल की ओर बढ़ रहे हैं। अभी भी 14 अप्रैल को लोग मिलेंगे और बहुत ही महत्वाकांक्षी हमारी ये प्रोग्राम है। हम ये चाह रहे हैं कि अब इसके आगे जो भी हम आम आदमी पार्टी के अंदर करें या बाहर करें वो ऐसा हो, हाईली, बहुत हाईली डिसेंट्रलाइज, विकेंद्री, उसमें अन्ना तक का भी समर्थन मिल जाए तो अच्छा है।
देखिए, जो आप बात कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि आप हताश नहीं हैं, और आप जैसे और भी बहुत सारे लोग हैं जो कार्यकर्ता हैं, जो आम आदमी पार्टी के जिनसे शुरू हुई थी, जिन आदर्शों में भी विश्वास करते हैं, क्या आपको लगता है कि ये सब लोग मिलकर एक अलग पार्टी भी बना सकते हैं?
जी बिल्कुल नहीं जी, ये सब लोग मिलकर के अरविंद और इन सब के ये जो झूठों का जो ग्रुप है इनको भी निकाल सकते हैं। अब बस सोचना ये है,
क्या ये संभव है? क्योंकि टॉप पे जितने भी लोग हैं, पावर पूरी तरह से अब अरविंद केजरीवाल के हाथ में इस पार्टी के अंदर।
कानूनन कानूनन पावर उनके हाथ में है जिनका नाम रिकॉर्ड पे है, इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड पे है। अरविंद ने अपने वीडियो में कह दिया है कि नेशनल काउंसिल मेंबर्स मतलब सिर्फ फाउंडर मेंबर्स, क्योंकि एक्टिव मेंबर्स अरविंद ने कहा और कहीं है भी नहीं, यानी सिर्फ फाउंडर मेंबर्स। अरविंद अपने वीडियो में कह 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 दिए ये बात, फाउंडर मेंबर्स इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में, रजिस्ट्रेशन के वक्त, फाउंडेशन के वक्त फाउंडर फाउंडर मेंबर्स जो कहेंगे वही होगा। अब फाउंडर मेंबर्स का सिग्नेचर तो उनके पास है नहीं, फाउंडर और, और जो फाउंडर मेंबर्स ने अगर सिग्नेचर करके डाल दिया, जो कि हमें पता है, अच्छी तरह पता है, बल्कि अभी कल ही एक सर्वे हुआ है, ईमेल से मिस कॉल का एक सर्वे हुआ है, उसमें ऑलरेडी एक घंटे में फाउंडर मेंबर छिहत्तर फाउंडर मेंबर्स ने एक घंटे में रिस्पॉन्स कर दिया कि हमने वाई हमने शॉर्ट में कहा था वाई वाई पीबी यानी योगेंद्र यादव प्रशांत भूषण के समर्थन में हमने नहीं दिया है वोट।
हम्म
ये ऑलरेडी चीज आ चुकी है। मतलब अभी इन्होंने एक आंकड़ा दिखाया हुआ है,
तो आप ये कह रहे हैं आने वाले दिनों में आप ऐसे बहुत सारे सिग्नेचर सामने ला सकते हैं जिन्होंने उस दिन योगेंद्र यादव के खिलाफ वोट नहीं दिया था।
बिल्कुल ये हम ला सकते हैं। सोचने वाली बात यह है कि क्या इन चोरों को उनके घर से बाहर निकालें या हम पहले एक बार विचार करें 14 अप्रैल को कि हम यहां पर भी अगर हमने ऐसी क्या गलत चीज करी थी कि अन्ना तक ने समर्थन नहीं दिया था शुरुआत में, क्यों हमारे साथ आम आंदोलन के वक्त, अभी पीपल्स मूवमेंट वाले बहुत से लोग हैं, क्यों नहीं जुड़ पाए थे, क्यों विकेंद्रीकरण पहले क्यों नहीं हो पाया था। पहले यह सोचना है, आगे इनको निकालने से भी पहले निकाल भी सकते हैं।
ठीक है, मैं थोड़ा सा आपको रोक रहा हूं क्योंकि पार्टी के अंदर जो फूट पड़ी है उसके बाद किस तरह से डोनेशन देने वाले दूर भाग रहे हैं पार्टी के, ये आंकड़े बता रहे हैं। अभी आपके स्क्रीन पर सामने आ रहे हैं ये आंकड़े और यहां पर साफ नजर आ रहा है कि किस तरह से 26 मार्च के आंकड़े देखिए, सिर्फ दो सौ चौसठ रुपए। ये वो पार्टी है जिसके पास 14 लाख, 15 लाख और उससे कहीं ज्यादा एक एक दिन में 50 लाख तक के भी डोनेशन आए हैं। लेकिन जब से झगड़ा हुआ है दानकर्ता दूर भाग रहे हैं। साथ ही देखिए 27 मार्च को बमुश्किल 3,600 रुपए पार्टी के पास आ रहे हैं। इसी तरह से 4,342 रुपए 28 मार्च को आम आदमी पार्टी के पास आ रहे हैं। ये दानकर्ता दूर भाग रहे हैं। एक और बात, एक लाख बीस हजार रुपए 29 मार्च को आए, एक अच्छा दिन आम आदमी पार्टी के लिए। लेकिन इस दिन में भी दो लोगों ने दिए इक्यावन इक्यावन हजार रुपए, इसीलिए यहां संख्या इतनी बड़ी आ रही है, वरना ये भी नहीं आती। और 30 मार्च का फिगर देखिए, 1326 रुपए। पार्टी का इतना बुरा हाल पिछले लंबे समय में नहीं हुआ है जितना कि इस झगड़े के कारण इस वक्त हो रहा है। सुधांशु मित्तल जी, एक, एक इंडिकेशन ये भी होता है कि डोनेशन कितना पार्टी की ओर आ रहा है, लेकिन आम आदमी पार्टी के नेता एक बात जरूर कहते हैं कि यहां कम से कम आपको नजर आता है आम आदमी पार्टी के पारदर्शी आंकड़ों में वेबसाइट पे कि हमारे पास कौन और कहां से पैसे दे रहा है। बीजेपी और कांग्रेस में कहीं नजर नहीं आता।
आकाश जी, मायावती जी ने भी यही कहा था। उनकी रसीदें और उनकी जो पर्चियां थी उसमें क्या लिखा होता था? हरि सिंह वल्द राम सिंह निवासी कलकत्ता, बस इनमें भी वही लिखा होता है, इसमें और ज्यादा फर्क नहीं होता। और आपको की जानकारी के लिए एक चीज और बतला देता हूं कि आज तक खर्चे का हिसाब पहले दिन से आज तक कभी नहीं दिया गया है। जो लोग पारदर्शिता की बात करते हैं उन्होंने कहा था हमारा एक एक पैसा आप वेबसाइट पे देख लेंगे। मैं हर तीसरे दिन वेबसाइट पे जाता हूं, मुझे तो कभी दिखा नहीं। ये भी बतला देंगे। एक, एक नीरज जी की बड़ी अच्छी कविता थी, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे, स्वप्न झड़े फूल से मीत चुभे शूल से, लुट गए सिंगार सभी आग के बबूल से, और हम खड़े खड़े बाहर देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते।
आलोक जी आपके पास लौट रहा हूं, लेकिन सुदेश जी पहले आपके पास आ रहा हूं। ये जो डोनेशन के फिगर्स आम आदमी पार्टी के अपने वेबसाइट पर डाले हुए, इससे साफ है कि डोनेशन देने वाले पार्टी से भाग रहे हैं। चिंता है केजरीवाल गुट को?
बिल्कुल, देखिए क्रेडिबिलिटी क्राइसिस तो है ही आम आदमी पार्टी के लिए। प्रशांत भूषण, योगेंद्र यादव अंदर रहे या ना रहे, क्योंकि इतना बड़ा जब एक मूवमेंट हुआ और उसमें कॉन्फ्लिक्ट हुआ और लोगों को निकाला गया, तो एक क्रेडिबिलिटी क्राइसिस हर वैसे लोगों के, मिलिंद जैसे लोगों के लिए है जो लोग सब कुछ छोड़कर आए। और मिलिंद जैसे बहुत लोग हैं, सैकड़ों हजारों लोग हैं जो चाहते थे कि एक अल्टरनेटिव इमर्ज करे आम आदमी पार्टी। तो ये क्राइसिस का समय है और इसलिए लोगों का कॉन्फिडेंस तो थोड़ा कम होगा ही, लेकिन मुझे विश्वास है कि जो लीडरशिप है, नई लीडरशिप क्रिएट होगी और एक अल्टरनेटिव जिसकी शुरुआत हुई है, अल्टरनेटिव की देश को जरूरत है। एक धड़ा अगर नरेंद्र मोदी रिप्रेजेंट करते हैं बीजेपी को, तो दूसरा धड़ा कौन होगा, इसकी देश को जरूरत है जानने की। क्या वो कांग्रेस होगा, क्या वो सोशलिस्ट जैसे लोग होंगे, या क्या उस वैक्यूम को एक नई पार्टी फिल कर पाएगी? ये बहुत बड़ा इशू है और इस पर सब लोग सोच रहे हैं। और मुझे लगता है कि प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव को भी ये सोचना चाहिए कि अपनी महत्वाकांक्षा ज्यादा इंपॉर्टेंट है या देश की जरूरत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, अभी छोटा सा ब्रेक यहाँ पर ले रहा हूं, लेकिन जब लौटेंगे तो बात करेंगे कि मिलन जैसे लोग जो यहाँ पर नजर आ रहे हैं, जो इस पार्टी की जान है, क्या अरविंद केजरीवाल अभी भी इनको अपने साथ ले सकते हैं और पार्टी को मजबूत बना सकते हैं? लौटे इस ब्रेक के बाद। आम आदमी पार्टी इस वक्त दो खेमों में साफ साफ बटी हुई नजर आती है। इस वक्त आम आदमी पार्टी के नेता मिलन गुप्ता, जो कि अरविंद केजरीवाल से बहुत खुश नजर नहीं आ रहे हैं, उनसे बात आगे जारी करते हैं और भी मेहमान हमारे साथ हैं। मिलन, ये बताएं कि आप कह रहे हैं कि इस पार्टी से अरविंद केजरीवाल गुट को आप हटाना चाहते हैं, आपके साथ कितने लोग हैं और आप आगे क्या करेंगे इसके लिए?
आ, ये मैं साफ साफ कहना चाह रहा हूँ कि मैं प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव समर्थक नहीं हूँ। इससे पहले भी मुझे लोग अक्सर समझते हैं कि मैं प्रशांत भूषण योगेंद्र यादव समर्थक हूँ।
ठीक।
वो अपनी एक राय और अपना एक स्ट्रैटेजी कर रहे हैं, वो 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 जाने। कार्यकर्ता तो अनुसरण कर सकते हैं जैसे नेता ने किया। तो नेता ने जैसे फर्जी सिग्नेचर करके और फर्जी कोई एक मीटिंग बुला करके और अपने आप को नेशनल एग्जीक्यूटिव जो है पूरी बदल दी, उसी तरह से कार्यकर्ता भी अब हो सकता है अगले पांच छह दिनों में दो दो सौ सिग्नेचर करवा लेंगे और अपने आप को नेशनल सेक्रेटरी चुनवा लेंगे। कोई अपने को पप्पू सिंह को कोई चुनवा ले, कोई छोटे लाल को चुनवा लेगा और वो वो भी वो चिट्ठी भी इलेक्शन कमीशन चली जाएगी। अब इलेक्शन कमीशन को तय करना होगा उसके बाद कि अरविंद केजरीवाल गुट से आई चिट्ठी को माने कि फर्जी सिग्नेचर को माने या इधर मोहल्ले से आए दो सौ सिग्नेचर को माने, क्योंकि सिग्नेचर तो ना वो दिखा रहे हैं ना ये दिखा रहे हैं आपको।
आलोक जी, आपको लगता है कि अरविंद केजरीवाल इस चीज के लिए पहले से तैयार नहीं है?
देखिए, मैं समझता हूँ कि दो सौ बहत्तर जो फाउंडर मेंबर्स मीडिया के माध्यम से और तमाम आम आदमी के जो फाउंडर मेंबर्स थे, उन्होंने जब जब बताया हमें, उनके एफिडेविट्स हैं कि हम लोग फाउंडर मेंबर्स हैं और इस कॉन्स्टिट्यूशन पे हम एक पार्टी फॉर्म करना चाहते हैं। वो एफिडेविट्स की कॉपी और 900 के करीब प्राइमरी मेंबर्स, दो तरह की लिस्ट इलेक्शन कमीशन में गई थी। जैसा कि आम आदमी पार्टी के लोगों ने मुझे बताया था कई बार, मैं समझता हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्टार्टिंग में इनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या रहा और वो फाउंडर मेंबर्स की भूमिका क्या है। उसमें लोकपाल का भी जिक्र है, फाउंडर मेंबर्स और नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी जिक्र है। वहां पर कौन सी लिस्ट गई है ये बहुत महत्वपूर्ण है। मिलिंद जी ने जो बात कही है अभी कि उनमें से किस किस के साइन हैं, किस किस के नहीं हैं, क्या उनको हटाना गलत था या ठीक था। अगर इस तरह का कोई आ, मैं समझता हूं कि ऑन पेपर कोई रिकॉर्ड मिलता है और उसके आधार पर जो बागी गुट है इनका या कहें कि जो दूसरा धड़ा है वो अगर इलेक्शन कमीशन को या न्यायालय को अप्रोच करता है, खासतौर पर जो दिल्ली के सामने, क्योंकि अभी तक रीजनल पार्टी है ये और पहले भी हाई कोर्ट में मसला गया था कि इस पार्टी की मान्यता को लेकर, मैं समझता हूं अगर वो तमाम डॉक्यूमेंट्स लेकर हाई कोर्ट में जाते हैं तो केजरीवाल के लिए कहीं ना कहीं दिक्कत होगी इसके अंदर। ये पार्टी हमेशा से ही विवादों में रही है। कारण क्या है कि आंतरिक इनका जो मामला है वो हमेशा से गड़बड़ रहा है। मेवालाल से सेवालाल जब तक आए हैं या सेवालाल से मेवालाल, सेवालाल चले गए सब लोग और मेवालाल जो बचे हुए हैं वो जैसे तैसे करके कागजों को मैनिपुलेट कर रहे हैं, तमाम मीटिंग्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं पूरी तरह से पार्टी को अंधकार में ढकेल रहे हैं।
ठीक सुदेश जी, यानी कि अरविंद केजरीवाल गुट तो फिर इस वक्त ये सोच रहा होगा कि जितनी जल्दी दूसरे खेमे के लोगों को दूर हटाएं उतना बेहतर, उनको पार्टी से भी निकाल दे, लेकिन साथ ही साथ कार्यकर्ता बहुत सारे नाराज हैं।
देखिए, बिल्कुल सही बताया आलोक जी ने कि अगर मैनिपुलेशन हुआ होगा, हम लोग एज्यूम कर रहे हैं, और जैसा मिलिंद जी बता रहे हैं कि नेशनल काउंसिल फाउंडर मेंबर ने अगर नहीं साइन किया होगा तो ये बहुत ऑब्जेक्शनेबल होगा और कॉन्स्टिट्यूशनली भी गलत होगा। तो मुझे नहीं लगता कि अरविंद केजरीवाल ने इतनी बड़ी भूल की होगी। अगर करेंगे तो उनके खामियाजा भुगतना पड़ेगा। लेकिन जो दूसरा धड़ा है, अगर मान लीजिए आपको निकाल दिया गया लीडरशिप से, आप नेशनल एग्जीक्यूटिव में नहीं हैं, तो आपको ये रिस्पेक्टफुली एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मेजोरिटी आपके साथ नहीं है और आपके पास पूरी आज़ादी है कि आप मोबिलाइज करिए पब्लिक ओपिनियन, कार्यकर्ता का ओपिनियन।
देखिए वो ठीक है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है सुदेश जी कि रेस्पेक्टेबली उनको मानना चाहिए, लेकिन आप वहां पर वरिष्ठ पत्रकार के नाते मौजूद थे, मुझे तीन चार सवालों का जवाब दे दीजिए। क्या आपने कभी आज तक लिस्ट देखी? क्या उस मीटिंग में आपने लिस्ट देखी? केवल सेलेक्टिव जो भाषण था वो क्यों दिखाया गया? अगर इतना ही लोकतांत्रिक प्रक्रिया वहां थी और लोकतंत्र में संख्या की इतनी इंपॉर्टेंस होती है, क्या योगेंद्र यादव को बोलने का मौका दिया?
वही वही मैं वही मैं बता रहा हूं,
और ये छोड़ने का जो
जी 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 जी, मेरे
वही मैं बता
सिलसिला है ये किसी को मिला?
पास सवाल, मेरे पास समय समाप्त हो रहा है।
स्टिंग के ऊपर कभी भी कोई जवाब क्यों नहीं देता है?
वही मैं बता रहा हूं,
आज के
सुधांशु जी जल्दी से आप,
मैं मैं वही बोल रहा हूं, मैं मैं वही बोल रहा हूं, मैं
पैनल में आम आदमी पार्टी का कोई भी प्रवक्ता क्यों नहीं है?
सुदेश जी आप बात पूरी करें फिर मैं सुधांशु जी के पास आ रहा हूं।
वही बोल रहा हूं कि चुनाव आयोग में ये चीज जाएगा।
चुन, चुनाव आयोग में ये बात जाएंगी और मुझे लगता है कि ऐसा क्राइसिस अगर दोनों तरफ से अगर इस तरह की बातें उठाएंगी तो आम आदमी पार्टी का नुकसान होगा और दोनों ही लोग लूज करेंगे। और फाइनली कंसोलिडेट करने का जो प्रयास है अरविंद केजरीवाल की तरफ से, ये कोई भी लीडर रहेगा तो करेगा। हमें ऑब्जेक्टिवली देखना पड़ेगा कि ऐसे समय जब अटैक होगा तो कोई भी लीडर रहेगा कॉन्स्टिट्यूशनली अपने आप को
सुधांशु जी, सुधांशु जी बस तीस सेकेंड, यानी आम आदमी पार्टी का संकट और गहराता हुआ नजर आ रहा है।
ऐसा है, महत्वाकांक्षाएं जब अपनी कर्तव्य से ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएंगी तो ये तो संभव है, ये तो होना ही था, स्वाभाविक है।
कंसोलिडेट करेगा।
लेकिन मैं फिर इनसे अपील करूंगा कि दिल्ली की जनता जिसने आप पे अपार विश्वास रखा है, उसका सोचिए, उसकी तरफ ध्यान दीजिए। उसमें जो है, जो निराशा आ रही है वो बहुत ही दुखदाई है।
जी
उनका विश्वास उठ रहा है राजनीति पे, राजनीतिज्ञों पे। इसका सिर्फ घाटा आम आदमी पार्टी को नहीं, ये सारी व्यवस्था के लिए घाटा है, क्योंकि वैकल्पिक राजनीति को अगर इस तरह शर्मसार होते हुए देखेंगे तो लोगों का राजनीति में विश्वास खत्म हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मेरा वक्त यही समाप्त हो रहा है और आज के कार्यक्रम के हमारे जो चेहरे हैं वो मिलन गुप्ता ही हैं शायद। आईआईटी में पढ़े हुए, आईआईएम में पढ़े हुए, दुनिया में कहीं भी नौकरी कर सकते थे और कर रहे थे, छोड़ के दो साल से आम आदमी पार्टी के साथ है। अरविंद केजरीवाल जी को सोचना होगा ऐसे बहुत सारे टैलेंटेड लोगों को जो उन्होंने आशाएं दिलाई थी और जो उनके साथ यहां तक अभी तक खड़े हैं, क्या अभी भी उनको वापस साथ ले सकते हैं? ये एक गंभीर विचार अरविंद केजरीवाल जी को और उनके गुट को करना है। आज, आज का Mudda में इतना ही। ब्रेक के बाद कुछ और खबरें।